अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े से होंगे। वेलकम करती हूँ मेरे टेस्टी टेबल पर। तो आज मैं आपके साथ रेसिपी देने जा रही हूँ चिकन नूरजहानी की। तो चले इनमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है स्टेप बाय स्टेप आपसे शेयर करती जाऊँगी, मेरे साथ बने रहे। तो चले रेसिपी शुरू करते हैं। तो हाफ़ के जी मैंने बोनलेस चिकन ले लिया है, इस तरह से बड़े बड़े पीस कर लिए हैं। इसमें मैंने स्वाद अनुसार हाफ टी स्पून नमक ऐड किया है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड किया, दो चम्मच मैंने दही ऐड किया है, हाफ टी स्पून मैंने लहसुन अदरक कूटा हुआ ऐड किया है, एक टीस्पून मैंने तेल ऐड किया है, दो पिंच मैंने तंदूरी फूड कलर ऐड किया है। चलिए तो सारे मसाले इसमें गए। अब इसे मिलाऊंगी मैं अच्छी तरह से, मैरिनेट करूंगी और इसे मैं दस मिनट के लिए ढक कर रख दूंगी। अगर आपके पास टाइम है तो आप पंद्रह बीस मिनट तक भी रख सकते हैं, ताकि मसाला अच्छी तरह से इसमें रस बस जाए, मैरिनेट अच्छी तरह से हो जाए। तो चलिए अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुकी है चिकन। तो इसे मैं ढक कर रख देती हूँ साइड में, बाकी की तैयारी करती हूँ मैं। तो मैंने दो बड़े प्याज ले लिए, दो और दो टमाटर ले लिए। इस तरह से मैं मोटे मोटे चॉप करूँगी, इसको अच्छी तरह से मोटे मोटे चॉप करूँगी। तो आप मेरे चैनल पर नई हैं तो मेरे टेस्टी टेबल फूड को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कहाँ कहाँ से कौन से कौन से मुल्क से देख रही हैं मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिए। चले तो हमारे टमाटर और प्याज कट चुके हैं। मैंने चूल्हे पे एक कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई में मैं ऐड कर दूँगी ये दोनों और इसमें एक गिलास पानी ऐड करूँगी और इससे पानी ड्राई हो जाएगा जब तक पकाऊंगी। बाकी के मसाले इसमें मैं ऐड करूँगी। तो मसाले में मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी, हाफ टी स्पून हल्दी ऐड करूँगी, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड करूँगी, कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी बहुत थोड़े से, दो दालचीनी के पीस है, एक छोटी सी जावित्री का पीस है, एक ब्लैक एलचा है, दो तीन काली मिरी है, काली मिरी, ब्लैक पेपर जो भी आप बोले ही, सबको डाल के मैं इसमें एक गिलास पानी डाल के इसे ढककर पकाऊंगी। प्याज सॉफ्ट हो जाए जब तक।
चलो इसे ढक दूँगी मैं। मैं सात से आठ काजू ले लिए मैंने, एक हरी मिर्च ली है, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी ताकि प्याज के साथ में ये भी अच्छी तरह से गल चुके, गल जाए, सॉरी। तो चले पानी ड्राई हो चुका है, मैं चेक करती हूँ। इसे मैं साइड में रख दूँगी ठंडा होने के लिए। और मैंने एक फ्राई पैन रख लिया है चूल्हे पे, उसमें मैंने दो टीस्पून तेल ऐड किया और मैंने चिकन मैरिनेट की थी वो इसमें मैं पोर कर दूँगी एक एक करके। इस तरह से मैं पोर करूँगी। एक तरफ से अगर इसका कलर ब्राउन हो जाए तो मैं इसे पलट दूँगी। सिर्फ एक ही बार उलट पुलट करेंगे। चलिए इसे ढककर अच्छी तरह से देखूँगी फिर मैं इसका कलर चेंज हो चुका है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसकी, मैं बता नहीं सकती। चलो दूसरी बाकी की जो चिकन है वो भी मैं इसमें उलट पुलट करके रख दूँगी। चलिए चिकन हमारी सीख चुकी है, इसे मैं साइड में रख दूँगी ढक कर। <clears throat> सॉरी, मुझे सपोर्ट ज़रूर करें प्लीज़, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। चलिए मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर ले लिया है, मैंने सारी प्याज और टमाटर मैंने इसमें पीस लिए हैं, इस तरह से बारीक से पीस लिए हैं। तो चूल्हे पे मैंने कढ़ाई रख ली है, इसमें मैंने हाफ टी स्पून जीरा ऐड किया, तीन चम्मच तेल ऐड किया। जब जीरा कड़कने लगे तो इसमें मैंने सारा मसाला ऐड कर दिया है। हाफ टी स्पून मैंने चिकन मसाला ऐड किया है, हाफ टी स्पून कसूरी मेथी ऐड की है इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड किया। इसे अच्छी तरह से भूनूंगी। इसकी ग्रेवी एकदम क्रीमी क्रीमी हो गई है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। आप इसे नान के साथ में, ब्रेड के साथ में, फुलके के साथ में खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए मैंने चिकन भी इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छी तरह से उलट पुलट के इसे पकाऊंगी ताकि सारा मसाला चिकन में रच बस जाए। उसमें मैंने दो टीस्पून जितना टमाटो केचप ऐड किया है, एक मुट्ठी धनिया ऐड किया है।
आप सोचते होंगे कि ये चिकन बटर चिकन जैसी लगती है, लेकिन नहीं, बटर चिकन जैसी ज़रूर है, लेकिन ये चिकन निज़ा नूरा नूरजहानी है, सॉरी। तो चलिए चेक करते हैं। बहुत ही खुशबू आ रही है अच्छी, बता नहीं सकती आपको मैं कि मेरा किचन तो खुशबू से भर चुका है। चलिए एक हरी मिर्च मैंने इसमें बारीक बारीक कट करके ऐड की है। आप जितना तीखा खाना चाहे उतना तीखा कर सकते हैं, अपनी मर्ज़ी, आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। तो चले मैं इसे सर्व करती हूँ। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, मुझे फीडबैक दे। फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी लेकर। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। इसमें मैं मलाई ऐड करूँगी, सॉरी मलाई दिखाना भूल गई थी। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम है तो आप फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो स्किप कीजिए।